Hi guys, my name is Ajay Dubey and I welcome you all to our favorite channel DUBE-JEE physics की बाबा। जैसे कि बच्चों मैंने आपको वादा किया था कि मैं आपको आपके फिजिक्स एग्जाम के पहले जितने भी चैप्टर आपके फिजिक्स में आने वाले हैं सभी चैप्टर के इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल में जो आपके फॉर्मूला लगने वाले हैं सबका सब फॉर्मूला आपको बताऊँगा गाइस और क्विक रिवीजन करा के दूँगा। तो उसी वादे के साथ मैं फिर से आपके सामने आया गाइस। जो हमारा चैप्टर नंबर थ्री है kinetic theory of the gases and radiations, इस चैप्टर का आज हम क्विक रिवीजन करेंगे पूरे चैप्टर का और जिसके अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है सबके सब फॉर्मूला देखने वाले हैं। तो बने रहेगा वीडियो के अंत तक और इस वीडियो को पूरा एंजॉय करिए और ये आपके लिए बहुत अच्छा और बहुत प्यारा वीडियो बनाया गया है तो उसको पूरा सपोर्ट दीजिए, इसको शेयर करिए और हाँ सब्सक्राइब करना, लाइक बटन दबाना, शेयर करना मत भूलिएगा। और इसी के साथ मैं आज इस चैप्टर को आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ। गाइस इस चैप्टर का स्टार्ट होता है kinetic theory of the gases, मतलब हमें पूरा गैसेस का इसमें इंफॉर्मेशन देना है कि गैस क्या होता है, गैस के लॉ क्या है, आइडियल गैस क्या होता है, गैस लॉ क्या होता है। After that we will come to know that what is the radiation. तो ये दो टॉपिक्स का कंबाइन यहाँ पर दिया गया है, इसमें गैसेस और radiation. Radiation जो पूरा आपका लाइट और हीट के ऊपर है और गैस जो होता है आपके स्मॉल मॉलिक्यूल्स जो होते हैं उनके मोशन के ऊपर बताया गया है। तो देखते हैं क्या है चैप्टर में। तो स्टार्ट करते हैं गाइस। सबसे पहला हमारा इक्वेशन होता है ideal gas equation. Ideal gas equation जो होता है बेटा PV equal to nRT होता है। ये जो आपको याद करना पड़ेगा, this is very important, you will have to remember it. PV equal to या एनआरटी याद करने का तरीका मैंने आपको बता देता हूँ, पाव भाजी इन नवरात्रि, पाव भाजी इन नवरात्रि याद करने का ट्रिक है गाइस, लेकिन एग्जाम में ऐसा मत लिखना कि Ajju Sir ने ऐसा बताया था। This is what the trick कि आप उसको याद कर सकते हो। P is what pressure, V is volume, N is number of mole, R is universal gas constant and T is a temperature. अच्छा, इस, इसको हम आइडियल गैस इक्वेशन कहते हैं बेटा, इसको हम लोग गैस लॉ भी कहते हैं। क्या कहते हैं गाइस? गैस लॉ भी कहते हैं। अच्छा, ये इक्वेशन जो आपको दिखाई दे रहा है ये किसने बनाया था? तो ये वर्क बाय कुछ साइंटिस्ट ने मिलकर बनाया था। इसके इक्वेशन को डिराइव करने में कुछ साइंटिस्ट ने बहुत ज़्यादा वर्क किया था। सबसे पहले आते हैं हमारे बॉयल्स लॉ। बॉयल्स लॉ ने पहले वर्क किया, फिर चार्ल्स लॉ ने वर्क किया, फिर गे लुसैक, मतलब यहाँ पर बॉयल्स ने, चार्ल्स ने, फिर गे लुसैक ने, मतलब कुछ साइंटिस्ट ने मिलकर क्या किया था, इस प्यारे से फॉर्मूला को डिराइव किया था। जिन्होंने बॉयल्स में क्या कहा गया है कि वहाँ पर जो वॉल्यूम होता है वो प्रेशर को इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, जी की जो कि बरोबर है, जो कि आपने देखा होगा कोई बलून है, ठीक है, बलून में अगर आप प्रेशर बढ़ाओगे तो उसका वॉल्यूम क्या हो जाता है, कम हो जाता है, ठीक है। अगर कोई बलून फूगा है उसको अगर आप दबाओगे ऐसे तो उसका एरिया मतलब वॉल्यूम कम होगा और प्रेशर क्या होगा उसके अंदर बढ़ेगा, मतलब दोनों आपस में क्या होते हैं, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, एक घटता है तो एक बढ़ता है। चार्ल्स लंकन ने क्या कहा था कि वॉल्यूम एंड टेम्परेचर क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। जी हाँ, ज़्यादा वॉल्यूम रहेगा तो वहाँ पर ज़्यादा टेम्परेचर क्या होगा, रिक्वायर्ड रहेगा, ठीक है, तो वहाँ पर ज़्यादा टेम्परेचर राइज होगा तो भी आपका बरोबर है। प्रेशर एंड टेम्परेचर भी ज़्यादा क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। जी हाँ, अगर प्रेशर बढ़ रहा है मतलब वहाँ पर टेम्परेचर बढ़ेगा, ठीक है। जैसे कि मान लो कोई, अ, लोकल ट्रेन है, उसमें क्या हो रहा है, लोगों का भीड़ बढ़ रहा है, इसकी वजह से उसके अंदर प्रेशर बढ़ रहा है, प्रेशर बढ़ेगा तो उसके अंदर टेम्परेचर बढ़ जाएगा, राइट। तो क्या होता है, लोगों के भीड़ से क्या हो जाता है कि उसके अंदर एक इनडायरेक्टली प्रेशर क्रिएट होता है, ठीक है, और प्रेशर जब क्रिएट होता है तो उसके अंदर टेम्परेचर भी जनरेट हो जाता है। तो इसलिए बोल सकते हो प्रेशर और टेम्परेचर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ये भी गे लुसैक ने बताया था। तो बाद में क्या हुआ गाइस, इन्हीं तीनों इक्वेशन को कंबाइन करके क्या बनाया गया था? P V equal to N R T pav bhaji Navratri को बनाया गया था। आगे आते गाइस मोल्स मोल्स जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए। मोल्स को हम लोग डिनोट करते हैं एन के साथ, उसका फॉर्मूला होता है mass upon molar mass. Mass के लिए एम लेना है, मोलार मास के लिए एम नॉट लेना है, और मोल के लिए आपको स्मॉल एन लेना है। इसका फॉर्मूला होता है N equal to M upon M naught, जो कि ये फॉर्मूला है। ए भी एक फॉर्मूला होता है जो एम को रिप्रेजेंट करता है, ए एन जो मोलार मास को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए, चाहे ये लिखो चाहे ये लिखो, एन इक्वल टू चाहे ये लिख सकते हो या फिर एन इक्वल टू चाहे ये लिख सकते हो, कोई वांदा नहीं। यहाँ पर आपको पता होना चाहिए एन क्या है, number of molecules in gas, मतलब ऊपर बैठेगा, और एन ए क्या है, मोलार मास की जगह पे एवोगैड्रोस नंबर को बैठा सकते हो, जिससे आप किसी भी, किसी भी एलिमेंट्स का क्या निकाल सकते हो, आसानी से मोल निकाल सकते हो। मोल एक टाइप का क्या होता है गैस, यूनिट होता है जो किसी भी क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करने में काम आता है। इसको मोस्टली केमिस्ट्री के लैंग्वेज में इस्तेमाल करते हैं, और आपको पता है फिजिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें केमिस्ट्री का भी कुछ टॉपिक्स हमें पढ़ना पड़ता है, तो कोई बंदा नहीं है, इसको कर लीजिएगा, टेंशन मत लीजिएगा। अगला आता है गाइस बोल्ट्जमैन कांस्टेंट। बोल्ट्जमैन एक कांस्टेंट, मतलब एक मतलब साइंटिस्ट थे, उन्होंने कुछ वैल्यूज को फाइंड आउट किया था जो कि उन्होंने यूनिवर्सल गैस के ऊपर फाइंड आउट किया था। Universal gas equal to N A K B ऐसा कुछ वैल्यू निकाला था, ठीक है। और बाद में क्या हुआ था, यही आर का वैल्यू हम क्या करेंगे, इस आर का वैल्यू गाइस अगर हम इधर पुट करते हैं आर की जगह पे P V equal to N R T, ठीक है, तो आर की जगह पे हम लोग क्या पुट करते हैं गाइस, एन ए के बी, ठीक है, और एन की जगह पे हम क्या पुट करते हैं गाइस, एन की जगह पे हम पुट करते हैं ये formula N upon N A, तो आपको ये, ये आएगा इक्वेशन, ठीक है, मंगता करके देख लीजिएगा, आपको ये इक्वेशन आएगा P V equal to N K B T, ठीक है, ये आपको इक्वेशन आएगा, इसको करके देख सकते हैं, बहुत आसान है। तो अच्छा ये कैसे आया P V equal to N K B, because आपको पता है पी वी, आपको पता है guys P V equal to क्या होता है, नवरात्रि मतलब एन आर टी होता है, और मैंने आपको बताया है P V equal to N की जगह पे क्या पुट कर दो, N upon N A put कर दो। कहाँ पता चला, ये मोल है, मोल का वैल्यू हम ये पुट कर सकते हैं, पता है N upon N A put कर सकते हैं, मैंने एन की जगह पे पुट कर दिया। और आर यहाँ क्या लेने के लिए बताया है बोल्ट्जमैन ने, एन ए के बी, मतलब एवोगैड्रोस नंबर लेने के लिए बोला है, कांस्टेंट ऑफ बोल्ट्जमैन, ठीक है। और उसके बाद क्या गाइस, उसके बाद आपका आ जाता है टी आ जाता है। तो अगर आप देखोगे एन एन ए कट जाएगा यहाँ से, तो आ जाएगा पी वी इक्वल टू ये हो जाएगा गाइस एन के बी टी, तो आपका इक्वेशन आ गया, ठीक है। और इक्वेशन देखो दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कैसे इक्वेशन है, इसको आप भी इस्तेमाल कर सकते हो, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट के तौर पे आ सकता है, ठीक है, जिसमें आपको वॉल्यूम वगैरह निकालने के तौर पे बोल्ट्जमैन का रिएक्शन पूछ सकते हैं, तो आप इसका फॉर्मूला लगा के क्या करना, वैल्यू निकाल लेना, घबराना नहीं है आपको। Pressure of an ideal gas, आपको पता है गैस जो मॉलिक्यूल होता है गैस का, वो रैंडमली क्या करता रहता है, मोशन करता रहता है, ठीक है, मतलब उसमें छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स रहते हैं, मतलब उसमें गैस के जो पार्टिकल्स रहते हैं वो हमेशा मोशन करते रहते हैं। तो मोशन करते हैं तो वहाँ पर क्या करते हैं, प्रेशर जनरेट करते हैं, और प्रेशर का जनरेट करने का जो वैल्यू होता है ये होता है P equal to one by three N M V square upon B होता है। ये जनरल फॉर्मूला गैस, इसको याद करके रखिएगा। अच्छा एक चीज बता देता हूँ, यहाँ पर बी ऊपर भी दिख रहा होगा, बी नीचे भी दिख रहा होगा, ठीक है। तो ऊपर वाला बी जो होता है भाई वेलोसिटी के लिए होता है, और नीचे वाला जो बी दिख रहा है ना वो वॉल्यूम के लिए होता है, घबराना मत और दोनों को एक जैसा मत समझ के काट मत देना, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए वेलोसिटी के लिए, वॉल्यूम के लिए। और हमें बचपन में बताया गया गाइस कि मास अपॉन वॉल्यूम क्या होता है, डेंसिटी होता है। मास अपॉन वॉल्यूम क्या होता है, डेंसिटी होता है, डेंसिटी ले लिया। और ये मतलब नंबर ऑफ मोल्स के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, तो मान लो नंबर ऑफ मोल्स एक है तो एक करके उसको हटा सकते हो, तो आपको आएगा P equal to one by three, यहाँ पर डेंसिटी आ गया, वी स्क्वायर आ गया, ठीक है गाइस। तो इस तरह से इसको कर सकते हैं, आगे चल के करते हैं।
देखो आगे गए वी आर एम एस मतलब रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी। अच्छा ये मैंने कहाँ से निकाला, मैंने यहाँ पर देखो, यहाँ पर आपको वेलोसिटी दिख रहा होगा गाइस, यहाँ पर वेलोसिटी दिख रहा होगा, आप यहाँ से भी निकाल सकते हो, यहाँ से भी निकाल सकते हो। तो ये बी, बी का वैल्यू निकाला गया, ठीक है। ये बी यहाँ से अगर आप क्या करोगे, या थ्री को ले जाओगे, वी को ले जाओगे तो थ्री पी वी हो जाएगा और नीचे एम आ जाएगा। तो आपका एक फॉर्मूला ऐसा बनेगा three P V upon M, क्योंकि इसका स्क्वायर था, स्क्वायर हटाने के लिए इसको अंडर रूट में ले लेंगे, तो आप एक, एक फॉर्मूला आपका ये बन जाएगा और एक फॉर्मूला आपका ये भी बन जाएगा। कैसे पता चला आपको, देखो यहाँ पर, <clears throat> देखो आपको यहाँ दिख रहा था, देखो तो यहाँ पर इस फॉर्मूले से अगर इधर भेज दिया तो अपॉन में था, यहाँ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो थ्री पी हो जाएगा, और ये मल्टीप्लाई में था कि डिवाइड हो जाएगा तो three P upon density equal to V square. तो आपका एक फॉर्मूला ये भी बन जाएगा गाइस, ठीक है, थ्री पी अपॉन डेंसिटी। तो दोनों, दोनों फॉर्मूला बहुत आसान था, इसके लिए आपको कुछ भी, आ, टेंशन लेने वाला बात नहीं है यार, ठीक है। तो टेंशन मत लेना, फटाफट इसको रिवाइज कर लो। एनर्जी ऑफ अ गैस, आपको पता है गाइस जब, अ, गैस मोशन करता है ना तो उसके अं-, अंदर जो एनर्जी भी होता है, ठीक है, और एनर्जी हमेशा क्या होता है, काइनेटिक फॉर्म में रहता है। सर काइनेटिक फॉर्म में एनर्जी क्यों रहता है, पोटेंशियल के फॉर्म में क्यों नहीं रहता? क्योंकि गैस का एक प्रॉपर्टी, गैस, गैस हमेशा मोशन करता रहता है, ठीक है, वो स्थिर नहीं रहता है, और कोई भी चीज अगर मोशन करता है तो उसका मेन जो एनर्जी होता है काइनेटिक एनर्जी होता है। तो काइनेटिक एनर्जी आपको बताना है, तो काइनेटिक एनर्जी का ही जनरल फॉर्मूला है, इसको याद कर लो, अगर इसको याद नहीं करना सीधा यहाँ पर आ जाओ, ये मेन फॉर्मूला है, ठीक है, ये फॉर्मूला याद कर लो। पहला काइनेटिक एनर्जी ऑफ गैस निकालना है पर वॉल्यूम निकालना है, ठीक है, तो आपको थ्री बाई टू पी करना है, ठीक है, आपको पता है थ्री बाई टू पी करना है। अगर kinetic energy of gas पर मोल निकालना है तो three by two R T करना है, ये फॉर्मूला याद कर लीजिएगा। और kinetic energy of gas पर, हाँ, पर यूनिट मास करना है तो three by two R T by molar mass करना है, ठीक है। अगर kinetic energy of gas per unit molecules करना है गाइस तो three by two R T upon Avogadro's number. ये फॉर्मूला बहुत अच्छा याद कर लीजिएगा गाइस, आपके एग्जाम में न्यूमेरिकल में आने के फुल चांसेस है, फुल चांसेस। अगर आपको पता हो क्वेश्चन बैंक जो आएगा गाइस, क्वेश्चन बैंक में भी ऐसे एक दो सवाल मैंने देखा है जो इसके ऊपर है, तो आपको पूरा इसी तरह से याद करना पड़ेगा। आपको पता होना चाहिए कि काइनेटिक एनर्जी किसके लिए है, वॉल्यूम के लिए, ये काइनेटिक किसके लिए है, मोल के लिए। तो आपको ये फॉर्मूला लर्न कर लेना है। और वहां पर पूछा रहेगा find the kinetic energy, uh, per unit mole, तो आपको फटाक से ये फॉर्मूला लगा के क्या करना, जो वैल्यू रहेगा आर का और टी का पुट कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। तो आपको ये पता होना चाहिए। आज ये specific heat capacity, specific heat capacity guys क्या होता है, कोई भी एलिमेंट, कोई भी, अ, कोई भी मेटल या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट कितना अमाउंट ऑफ हीट को एब्जॉर्ब कर सकता है, उसके अंदर कितना कैपेसिटी हीट को एब्जॉर्ब करने का, वही होता है उसका स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। उसका जनरल फॉर्मूला होता है guys Q equal to M C delta T होता है। अब आपको पता होना चाहिए क्यू क्या होता है, क्यू हीट होता है, एम क्या होता है, मास होता है, और सी क्या होता है गाइस, यहाँ पे स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी होता है। यहाँ डेल्टा टी देख रहे होगे गाइस, जो आपका क्या बताता है, टेम्परेचर डिफरेंस बताता है, चेंज इन टेम्परेचर बताता है, ठीक है। तो ये फॉर्मूले से आप किसी भी चीज का स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी निकाल सकते हो। अब बात करते हैं आगे चल के जो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी होता है वो कितने टाइप में होता है। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी दो टाइप में होता है, एक होता है कांस्टेंट प्रेशर पर और एक होता है कांस्टेंट वॉल्यूम पर। अच्छा, दोनों के बीच में रिलेशन किसने बताया था गाइस, अगर आपको याद होगा तो मेयर नाम के एक साइंटिस्ट अंकल थे, उन्होंने ही रिलेशन बताया था CP minus CV equal to R, और एक, एक रिलेशन और बताया था gamma equal to CP upon CV, ठीक है। ये दोनों फॉर्मूला याद कर लीजिएगा, मेयर रिलेशन का फुल चांसेस आपके एग्जाम में आने का, तो प्लीज इसको याद कर लीजिएगा। आगे आगे चलते गाइस इसी से रिलेटेड और भी बातें करते हैं मेयर वाले पर।
जो आपकी बुक में आने का फुल चांसेस है, जो आपके टेक्स्ट बुक में दिया गया होगा, बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। फॉर मोनो एटॉमिक वहाँ पर क्या होता है, आपको स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी निकालना है किसी मोनो एटॉमिक ठीक है, फॉर मोनो एटॉमिक का, तो वहाँ पर मेंशन करके आएगा जब आपके एग्जाम में आएगा कि find the specific heat capacity for any mono atomic elements, तो आपको ऐसे लिख के आएगा, तो वहाँ पर आपको कांस्टेंट प्रेशर निकालने के लिए बोल सकता है या कांस्टेंट वॉल्यूम पर निकालने के लिए बोल सकता है। तो गाइस उसका जो फॉर्मूला होता है, तो आपका फॉर्मूला पता होना चाहिए, ये फॉर्मूला होता है, आपको जो भी निकालना रहेगा आपको इसी फॉर्मूले में जाना पड़ेगा। ये आपका जनरल फॉर्मूला, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, चाहे आपको सीपी निकालना है, चाहे सीपी निकालना है, चाहे जो भी निकालना हो, ठीक है। तो आपको ये फॉर्मूला याद होना बहुत मस्ट है guys, this is very must. इसको अगर आपने याद नहीं करोगे तो क्या हो जाएगा, दिक्कत हो जाएगा। तो प्लीज इसको याद कर लीजिएगा, याद करोगे तभी आपके लिए क्या रहेगा, अच्छा रहेगा, ठीक है गाइस। तो आगे बढ़ते हैं। अच्छा, तो ये मोनो एटॉमिक का जो ये वैल्यू कैसे आया, डाई का वैल्यू कैसे आया, ट्राई का वैल्यू कैसे आया एंड पॉली का वैल्यू कैसे आया, ये आपके दिमाग में बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क क्रिएट कर रहा होगा, लेकिन टेंशन नहीं लेना है। मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा, रिक्वेस्ट ये है कि आप मोनो, मोनो मतलब होता है जिसमें एक एटम रहता है, डाई मतलब जिसमें दो या दो से ज्यादा रहते हैं, ट्राई मतलब तीन जिसमें कंपलसरी रहता है, और चार मतलब जिसमें नंबर ऑफ रहते हैं, ठीक है, एटम्स। तो उसे ऐसे कैटेगरी में क्या किया भाई, इसको अलग अलग जगहों पर डिवाइड किया गया है। लेकिन आपको टेंशन नहीं लेना, बस आपको क्या करना है पता है, हर एक का, चाहे मोनो का, चाहे डाई का, चाहे ट्राई का, कोई भी पढ़ रहे हो ना, आप एक याद कर लो, चाहे आप सीपी का वैल्यू याद कर लो, चाहे सीवी का वैल्यू याद कर लो, कोई एक ही याद कर लो, चाहे एक वैल्यू याद कर लो, three by two, five by two, मतलब मैं बोलूंगा ना आप ये वाला याद कर दो, पहला पहला याद कर दो, three by two, five by two. देखो थ्री का अगला फाइव, मतलब आपको पता है ऑड नंबर लेना है, थ्री के बाद फाइव, फाइव के बाद सेवन, मतलब आपको पता है odd, odd number series, odd number series क्या है, वन थ्री, लेकिन वन तो मेंशन नहीं किया तो थ्री से स्टार्ट है ना, तो थ्री के बाद फाइव, फाइव के बाद सेवन, और सेवन के बाद अगला आता है नाइन, लेकिन नाइन का फिलहाल मेंशन नहीं तो टेंशन मत लो। लेकिन मैं बोलूंगा इसे याद कर लो, three by two, five by two and seven by two, इसको याद कर लो। इससे आपको होने वाला क्या है, अगर आप एक वैल्यू याद करके रख लोगे ना तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा सीपी या फिर कोई दूसरा वैल्यू निकालना। कैसे, देखो जैसे कि अगर मान लो आपको ये वैल्यू याद है, सपोज मोनो एटॉमिक आपको एग्जाम में दिया गया है, ठीक है, और आपको एक वैल्यू याद है, मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा सबका पहला पहला याद कर लो, आपको याद है मतलब याद करो तो बहुत बढ़िया रहेगा। सी बी इक्वल टू आपको पता है थ्री बाई टू आर होता है कांस्टेंट, ठीक है, वॉल्यूम पर। तो अगर आपको ये याद है उसके बाद आपको रिलेशन पता है मेयर्स का, ठीक है, मेयर्स का जो आपको इक्वेशन पता है, ठीक है, मेयर्स का इक्वेशन क्या था guys, C P minus C V equal to R, ठीक है। आपको फिलहाल ये पता है, लेकिन आपको सीपी निकालना है, आपको ये नहीं पता है, ठीक है। मैं आपको नहीं बोलूंगा इसको रट्टा मार लो, आप बस एक ही एक ही याद करके रखो। तो आपको क्या करना पता है, तो सीपी को ऐसे रखो फिलहाल, तो ऐसे क्या हो जाएगा, इसको उधर भेज दो तो आर प्लस सी बी हो जाएगा, क्योंकि हम माइनस उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो आपका इक्वेशन ऐसा बन गया। अभी क्या करो guys, CP equal to R as it is रखो आप, और सीबी का वैल्यू आपके पास क्या है, थ्री बाई टू आर है, एम आई राइट। आप क्या करो, आप यहाँ पर एलसीएम ले लो, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू आर हो जाएगा, और यहाँ पर कितना हो जाएगा इस, यहाँ पर हो जाएगा आपका थ्री, थ्री बाय यहाँ पर क्या हो जाएगा, थ्री आर अपॉन टू हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा इस, कितना हो जाएगा, फाइव बाई टू आर हो जाएगा। तो सीपी का वैल्यू आपके पास आ गया, कितना आया, फाइव बाई टू आर। देखो आया कि नहीं आया। मैंने क्या किया, मैथमेटिक्स किया, इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी कर सकते हो, इसका मल्टीप्लाई के साथ, यहाँ कुछ नहीं मतलब वन, वन का मल्टीप्लाई थ्री के साथ, और नीचे का जो आता है इसका इसके साथ, ठीक है। तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होता है जिसमें आपको पता होना चाहिए, तो उसे आप करके आप क्या कर सकते हो, निकाल सकते हैं। मैंने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया इसका, इसके साथ, इसका, इसके साथ, उनका, उसके बाद इन लोगों का आपस में इसका हमने करके ऐसा वैल्यू निकाल दिया। तो इसका आपको देखो सीपी का वैल्यू आ गया। जब आपको सीबी और सीपी का वैल्यू पता है तो आप इस तरह से उसका क्या कर सकते हो, टोटल हीट वैल्यू निकाल सकते हो, टोटल कितना हीट एब्जॉर्ब हुआ है तो आप ये भी निकाल सकते हो गामा, क्योंकि सीपी और सीबी आपको रिक्वायर्ड रहता है। आपको वो दोनों वैल्यू आ गए तो दोनों का डिवाइड करके आप ये वैल्यू भी निकाल सकते हो। तो आपको मैं एक हिंट दे दिया गाइस, ये एक वैल्यू याद कर लो और ये जो मेयर्स का जो इक्वेशन है, ये वाला इक्वेशन है, उसको याद कर लो, आपका काम बन जाएगा। जब भी मेयर का कुछ भी प्रॉब्लम आएगा उसको सॉल्व कर लोगे, ठीक है, टेंशन मत लेना गाइस, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा, यहाँ थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा, ध्यान ये देना पड़ेगा कि यहाँ पर थोड़ा सीबी का वैल्यू अलग है। चलो कोई बात नहीं, कि आपने सीबी का वैल्यू यहाँ याद कर लिया है, यहाँ याद कर लिया गाइस, और आपने यहाँ पे भी याद कर लिया, ठीक है। तो ऐसे आप क्या करो गाइस, यहाँ पर भी एक वैल्यू याद कर लो, रिक्वेस्ट है, ठीक है, क्योंकि आपके पास समय कम है यार, इसलिए थोड़ा सा शॉर्टकट बता रहा हूँ। तो सीबी का वैल्यू अगर आप याद कर लोगे तो आप यहाँ पर भी सीपी का वैल्यू याद निकाल सकते हो। आप बोलोगे सर कैसे निकाल सकते हो, देखो यार कुछ भी टेंशन लेने वाली बात नहीं, गिवन में आपके पास आपको क्या याद है, आपको याद है सीबी का वैल्यू, सीबी का वैल्यू कितना याद है, three plus F equal into R, ठीक है, ये आपको याद है। अच्छा, आपको क्या निकालना है, C P minus C P equal to R आपको पता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सीपी निकालना है। सीपी क्या हो जाएगा, आर प्लस सी बी, तो क्या हो जाएगा, आर प्लस सी बी का वैल्यू क्या है guys, three plus F into R, am I right. तो आप क्या करना है गाइस पता है, अब एक काम करो, ये आर से ये ब्रैकेट खोलो, इसको आर को एज इट इज रहने दो, इसे खोलो तो कितना हो जाएगा, थ्री आर हो जाएगा, और इसमें क्या हो जाएगा, आर एफ हो जाएगा, एम आई राइट, ठीक है गाइस, यस और नो बोल यार। तो अब क्या हो जाएगा गाइस, ये यहाँ पर कितना हो गया, ठीक है, देखो थ्री आर एंड आर कितना हो जाएगा, फोर आर, ठीक है, फोर आर आर एफ, ऐसा हो गया ना, ठीक है। अब क्या करो पता है, आर आर कॉमन ले लो तो फोर प्लस एफ बचा, और आर को कॉमन ले तो आर बाहर आ गया, तो कितना आ गया, सीपी का वैल्यू कितना आ गया, सीपी का वैल्यू आ गया R plus F into R. देखो वही आया कि R plus F into R, देखा ना मैंने क्या बोला, एक बस याद कर लो बाकी हो जाएगा। अगर आपके पास सीपी सीबी जो दोनों वैल्यू आ गए तो आप गामा भी ऐसे निकाल सकते हो, जो कि क्या होता है सीपी अपॉन सीबी होता है, बस वैल्यू पुट कर दीजिएगा आपको वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेना यार, बहुत आसान था, बहुत सस्ता मैंने बताया आपके लिए। आगे चल के देखते गाइस क्या है, कोएफिशिएंट है, कोएफिशिएंट है, कोएफिशिएंट ऑफ हीट radiation, क्या है guys, coefficient of heat radiation. अब हीट radiation कैसा होता है, जैसे मान लो अपना सन्नी भाई है, ठीक है, और आपको पता है सन्नी भाई का काम क्या होता है, लाइट मारना, चारों तरफ बस पगलो लाइन नहीं लाइट मारना, ठीक है, तो वो लाइट मार रहे हैं, देखो ना ऑल इन पॉसिबल डायरेक्शन, जितना भी डायरेक्शन सब डायरेक्शन में लाइट कर, क्या करते रहते हैं, स्प्रेड करते रहते हैं। तो मैंने एक लाइट क्या किया, रे ऑफ लाइट ऐसा अज्यूम किया है, और अज्यूम कर रहा हूँ कि वो रे ऑफ लाइट किसी सरफेस या कोई सरफेस है मेरा, this is any kind of surface, उस सरफेस पे आके क्या हो रहा है, इंसिडेंट हो रहा है, यहाँ से रे ऐसा आके यहाँ पर क्या हो रहा है, इस पर क्या हो रहा है, इंसिडेंट हो रहा है, इंसिडेंट होकर अगर रिफ्लेक्ट हो रहा है और ये क्या हो रहा है, ट्रांसमिट हो रहा है, मतलब रिफ्लेक्ट हो रहा है, दोनों हो रहा है, रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन दोनों हो रहा है, ठीक है। तो अगर मुझे यहाँ पर ये निकालना है कि, अ, यहाँ से जो लाइट आ रहा है, जो हीट आ रहा है, यहाँ से जो हीट आ रहा है, मतलब यहाँ से गाइस क्या आ रहा है, हीट आ रहा है, ठीक है, जो हीट आ रहा है तो उस हीट को उस, उस मतलब जो हीट आ रहा है तो वो इस सरफेस ने उस हीट को कितना एब्जॉर्ब किया, तो सरफेस है हमारा, तो अगर हमें एब्जॉर्प्शन निकालना है कि सरफेस ने हीट कितना एब्जॉर्ब किया, तो आपको पता होना चाहिए एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन क्या होता है, क्यू ए अपॉन क्यू होता है, मतलब दिए हुए हीट में से कितना हीट उसने एब्जॉर्ब किया वही उसका क्या होता है, एब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है गाइस। मतलब मान लो क्यू हीट यहाँ से आ रहा है, क्यू हीट में से उसने क्यू ए, क्यू ए क्या किया, एब्जॉर्ब किया है, क्यू में से क्यू ए एब्जॉर्ब किया है, तो यही उसका फॉर्मूला बन गया किसका, एब्जॉर्प्शन का, ठीक है। ऐसे आप क्या कर सकते हो गाइस, रिफ्लेक्शन भी निकाल सकते हो, रिफ्लेक्टर, जैसे यहाँ से हीट आ रहा है और इस हीट में से कुछ हीट क्या हो, रिफ्लेक्ट हुआ है, तो अगर मुझे ये निकालना है कितना हीट रिफ्लेक्ट हुआ है, तो क्या करेंगे guys, heat reflect upon total heat, ठीक है। मतलब मान लो इसमें से क्यू हीट आ रहा था, उसमें से क्यू आर क्या हो गया, क्यू आर क्या हो गया, रिफ्लेक्ट हो गया, तो क्यू आर अपॉन क्यू, ठीक है, इक्वल टू क्या हो जाएगा इस आपका रिफ्लेक्शन पता चल जाएगा। इससे आपका ट्रांसमिशन भी पता चल जाएगा कि क्यू हीट में से क्यू टी अगर आपका ट्रांसमिट होगा तो टोटल ट्रांसमिशन कितना हीट का, तो ये सब आपको पता होना चाहिए गाइस, ठीक है। बहुत ज्यादा बड़ा कोई कंसेप्ट नहीं, लेकिन आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आगे आ जाते हैं, Emission of heat radiation guys, ये बहुत ही अच्छा टॉपिक है। इमिशन मतलब आपको पता होना चाहिए, जब आपको मैंने बताया था गाइस फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, ठीक है, जब किसी सरफेस के ऊपर, जैसे कि मान लो कोई सरफेस है गाइस, ठीक है, ये कोई सरफेस है, अब आपको पता है सन्नी भाई है, सन्नी भाई जाग रहे थे, देखो लाइट आ रहा है, ठीक है। अब जब यहाँ लाइट आएगा गाइस तो आपको पता है तो यहाँ पर क्या होगा, जो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन पहले मजा कर रहे थे गाइस, जो एंजॉय कर रहे थे अपनी अपनी दुनिया में, उनकी दुनिया में क्या लग जाएगा, आग लग जाएगा। क्या लग जाएगा गाइस, आग लग जाएगा। और आग लगते ही डिस्टर्ब हो जाएंगे, और डिस्टर्ब होके क्या हो जाएंगे पता है, ये सरफेस को छोड़ेंगे। क्या करेंगे गाइस, सरफेस को छोड़ेंगे, सरफेस को छोड़ेंगे, ठीक है, ठीक है। और इसी प्रक्रिया को क्या कहते हैं, इमिशन कहते हैं। क्या कहते हैं, इमिशन कहते हैं। और इसी को हम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहते हैं। तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट <clears throat> मतलब इमिशन कितना होगा, कोई कितना भाग सकता है, जितना सरफेस में जितना एब्जॉर्ब रहेगा उतनी भाग सकता है ना, तो जितना एब्जॉर्ब रहा उतनी भाग सकता है, ठीक है। जैसे कि मुझे किसी को पैसा देना है, मेरे पास दस रुपया है, तो किसी को मैं दे, दे सकता हूँ मैक्सिमम, तो कितना दे सकता हूँ, दस ही दे सकता हूँ ना, क्योंकि मेरे पास दस ही रुपया है। तो जितना सरफेस ने एब्जॉर्ब करके रखा रहेगा उतनी क्या कर सकता है, सरफेस इमिशन करेगा। क्योंकि क्या होता है, जब हीट आता है तो इलेक्ट्रॉन हीट को टॉलरेट नहीं कर पाते, तो सरफेस को छोड़ने लगते हैं, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए एब्जॉर्प्शन इक्वल टू इमिशन होता है, इमिशन का formula R upon R B होता है। जैसे कि कोई मान लो कोई बॉडी है, आपका ब्लैक ब्लैक बॉडी है, ब्लैक बॉडी ने कुछ हीट क्या किया है, एब्जॉर्ब करके रखा है, इसमें से हीट आ गया, ठीक है, बाहर से हीट मैंने दे दिया, और हीट आते ही क्या हो गया, कुछ अमाउंट ऑफ हीट क्या हो गया, radiation क्या हो गया, बाहर जा रहा है। तो ब्लैक बॉडी ने कुछ जो radiation एब्जॉर्ब किया था उसमें से कुछ radiation क्या होगा, बाहर जाएगा, तो आपका फॉर्मूला ऐसा ही बन जाएगा, ठीक है गाइस। तो आपको पता होना चाहिए एक फॉर्मूला ये बनता है और एक फॉर्मूला ये बनता है, ठीक है, E equal to Q upon A T, जो होता है अमाउंट ऑफ हीट रेडिएंट, कितना अमाउंट ऑफ हीट रेडिएंट हुआ, कितना अमाउंट ऑफ हीट जा चुका है, अगर मुझे टोटल पता करना है गाइस, तो E इक्वल टू ये बोलो या फिर आर इक्वल टू बोलो, ठीक है, क्योंकि आर मतलब होता है रेडिएंट और आर ई दोनों इक्वल होते हैं, ठीक है। तो देखो ई बोलो या फिर आर बोलो, ठीक है, और क्यू अपॉन ए टी, तो ये भी आपका फॉर्मूला है गाइस, और इसी फॉर्मूले से हमने ये बनाया गाइस, ठीक है, आपको पता है इसी फॉर्मूले से क्यू इक्वल टू ऐसा फॉर्मूला बना दिया है, और इसी फॉर्मूले को अगर हम विद रिस्पेक्ट टू टाइम क्या करेंगे, अगर हम लोग चेंज करते तो आपका फॉर्मूला ऐसा दिखेगा, मतलब इसी फॉर्मूले को हमने और थोड़ा स्प्लिट करके दिखाया गाइस। अच्छा, आप लोग को ये पता नहीं होगा कि सर यहाँ पर ये E T the power fourth कैसे आया, तो देखो sigma T the power fourth कैसा है, स्टेफन लॉ से आया, क्योंकि स्टेफन ने बताया था कोई भी जो बॉडी होता है, कोई भी सरफेस जो होता है गाइस, वो कब कब रेडिएंट करना चालू करेगा, कब मतलब एनर्जी को इमिशन करना चालू करेगा, मतलब किसी भी सरफेस से एनर्जी कब बाहर निकलना चालू करेगा, जब सरफेस के ऊपर T the power four temperature आ जाएगा, मतलब उस जो एक्टिव टेम्परेचर है उसके चार गुना ज़्यादा टेम्परेचर सरफेस सरफेस के ऊपर जब आएगा गाइस तभी इलेक्ट्रॉन वहाँ से भागना शुरू करेगा। किसने बताया था गाइस? स्टेफन ने बताया था। तो अगर किसी बॉडी से अगर हमें रेडिएंट एनर्जी बाहर निकालना मतलब इमिशन करना है तो वहाँ टेम्परेचर फोर टाइम ज़्यादा होना चाहिए। तो उसको अगर हम लोग इन्वर्सली प्रोपोर्शनल को हटाएंगे तो वहाँ सिग्मा टी द पावर फोर आ जाएगा गाइस। तो यहीं पर आर का वैल्यू दिख रहा है, यहाँ पर आर दिख रहा होगा, यहाँ पर आर, तो यहाँ आर पर ये जो आर है ना, तो आर का value sigma T the power four put करके ना आपका ऐसा इक्वेशन तैयार किया गया, तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। आगे करते गाइस, एक होता है विंस डिस्प्लेसमेंट। विंस अंकल थे जो बता रहे थे कि जो आ, जो आपका डिस्प्लेसमेंट होता है ना, आ, वो टेम्परेचर को क्या होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल रहता है, ठीक है। क्योंकि उसमें जब आप लोग का कोई सरफेस होता है, सरफेस पे जब एनर्जी क्या करते हैं, एब्जॉर्ब कराते हैं ना, तो वो टेम्परेचर पर डिपेंड करता है और एरिया पर डिपेंड करता है, लेंथ पर डिपेंड करता है, मतलब ऐसा आपको बताया गया था। तो आप फॉर्मूला वैसे याद कर लीजिएगा कि lambda max equal to B by T होता है। और विंस डिस्प्लेसमेंट करके आपको जब इक्वेशन पूछेगा न्यूमेरिकल का, तो आपको सीधा बोलेगा find the Wien's displacement for a maximum value, ठीक है। तो ऐसा करके पूछेगा, आपको ऑटोमेटिक आइडिया आ जाएगा, तो ज़्यादा इसको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। हाँ, लेकिन ये चीज़ सजेस्ट करूंगा आप बी का वैल्यू याद कर लो। कभी कभी अगर आपका गुड लक रहा, माई साहब, अगर आपका गुड लक रहा तो बी का वैल्यू दिया रहता है एग्जाम में, और कभी कभी नहीं भी दिया रहता है, तो वेट नहीं करना है, ठीक है। गुड लक हमेशा अच्छा नहीं रहता है, तो आप इसको याद करके जाइएगा, ठीक है गाइस। और मैंने बहुत से वैल्यूज, अगर आपको याद होगा, हमने जब फर्स्ट चैप्टर का रिवीजन किया था गाइस, फिर रिमेंबर that rotational dynamics में, तो मैंने बहुत से कांस्टेंट वैल्यूज बता के रखे थे। जिन्होंने नहीं देखा तो प्लीज जाइए हमारे इसी चैनल पर मैंने अपलोड करके रखा हुआ है रोटेशनल डायनामिक्स, जब मैंने आपको रिवाइज कराया था फॉर्मूला का, उस पर फर्स्ट स्टार्टिंग में ही आपको कांस्टेंट वैल्यू जितने भी फिजिक्स में इस्तेमाल होने वाले सब बता के दिया हूँ, जिसमें सब वैल्यूज रखा, सभी वैल्यूज का मैंने वहाँ पर इंडिकेट करके दिया है, तो प्लीज़ जाइए उसको भी देख लीजिएगा ताकि भूलिए मत। और इस तरह से हमने चैप्टर को क्या कर दिया गाइस, विद इन अ मिनट इसको रिवाइज कर दिया। आई होप अगर आपको अच्छा लगा होगा तो मुझे जरूर सपोर्ट करोगे, और अगर ज़्यादा आपको डिटेल चाहिए तो हमारे इंस्टाग्राम पर आप जाके दुबे जी जीरो नाइन करके फॉलो करो, या फिर अजय दुबे यहाँ पर आपका फ्लैग है उसको करके करके मुझे क्या कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो गाइस। और इंस्टाग्राम पे मैं आपको अगर समय मिलेगा तो जरूर आपको क्वेरी सॉल्व करूंगा। ज़्यादा डिटेल के लिए मैं आपको बोलूँगा मेरे टेलीग्राम चैनल पर जरूर आना गाइस। टेलीग्राम का जो डिस्क्रिप्शन है इसी चैनल पर दिया गया है, मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीछे साइड में चैनल पर जाइएगा, वहाँ पे टेलीग्राम का पूरा व्यू वहाँ पर बताया गया है। दुबे जी फिजिक्स के बाबा, वहाँ पर आके एक प्यारा सा जो आपको नोट्स दिखाई दे रहा है गाइस, उसको आप क्या कर सकते हो, ले सकते हो, ठीक है। इसको मैं सेंड करूंगा, वहां से जाके उसको ले लीजिएगा और चैप्टर को पूरा अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। और wish you all the best of luck guys. आपको एग्जाम के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, आप तैयारी करते रहो और मैं भी आपको सपोर्ट करते रहूंगा। ऐसे ही आपको आने वाला chapter number four, chapter number five, ऐसे आपको हर चैप्टर का एग्जाम के पहले सब प्रिपरेशन करा दूंगा, ठीक है गाइस। इसको सपोर्ट करिए, शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।